अभी मेरा नाश्ता पानी का काम कंप्लीट है तो अभी मुझे बनाना नारियल का लड्डू। ज़्यादा देर तो नहीं लगेगा उसमें, क्या कि मैंने जो जिस दिमाग में बैठा है उस हिसाब से, पर अभी तक मैं खोआ का इंतज़ार कर रही तो आया नहीं है तो मुझे अपने से प्लान करके बनाना पड़ेगा खोआ। वो भी दूध से, पूरा दूध से नहीं बनाऊँगी मैं, पाउडर से बनाऊँगी। वो सब ज़्यादातर बना लेते हैं, उसी से मैं नारियल का लड्डू बनाऊँगी। हिला मत बाबू। खाना पीना मतलब नाश्ता पानी सबका हो चुका है, सबका मतलब अभी टाइम हुआ है साढ़े ग्यारह बज रहा होगा मेरे अंदाज, देखा नहीं है ना। लक्की उधर गया हुआ दादी जी के यहाँ जाने का तैयारी कर रहा है, मैं मेरा काम में लगी हूँ, फिर मुझे बैग पैक भी करना है। होगा तो ये वाला वीडियो अलग करूँगी, जो सुबह से मैंने शुरू किया वो अलग करूँगी। क्या कैसे तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो लड्डू वाला थोड़ा सा अलग कर दूँगी। अगर आपको पसंद आएगा मेरा लड्डू का रेसिपी, सूखे नारियल से लड्डू बनाने का रेसिपी, तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। छोटा वीडियो बनाऊंगी इसका तो ठीक रहेगा, अलग से बनाऊंगी। माँ बुला रही बाबू, अलग से बना लूँगी, उसमें जोड़ूंगी तो बहुत बड़ा हो जाएगा, पूरा दिन भर का डालूंगी तो। पर शुरू मैंने वीडियो सुबह से शुरू कर लिया था, ये वाला दूसरा कर, मतलब कि दूसरा बनाऊंगी, दो हो जाएगा आज का, एक दिन में दो बन जाएगा। अभी मुझे बैग पैक भी करना, पहले लड्डू बना दूंगी उसके बाद बैग पैक करूँगी। हालांकि लड्डू बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं है लगता है, दस से सॉरी पंद्रह से बीस मिनट बहुत हो जाता है बस, बहुत जल्दी बन गया। क्या कि कद्दूकस किया हुआ मेरा नारियल आज के दो दिन पहले मैंने कद्दूकस करके रख दिया था। मैंने सोचा कि कल बना लूँगी मैं, पर मेरा खोआ आया नहीं है। अभी भी इंतज़ार कर रही थी, अभी तक तो नहीं आया है। आने वाला आ जाएगा, आधा एक घंटा पे आ जाएगा, पर मैं अभी बना के रख देती हूँ। तो क्या कि मेरा खोआ वाला नहीं बनना है, मुझे अपने से बनाना पड़ेगा खोआ। क्या चीज़ लेके है, ठीक है चलते हैं किचन में, लगते हैं अपने काम में। तैयारी लगभग मैंने कर दिया है, जो जो सामान मुझे चाहिए वहाँ रख दिया। किसका, माँ का है, रख दो अंदर में। ठीक है चलते हैं। यहाँ तैयारी मेरा सब किया हुआ, मतलब सामान जो मुझे चाहिए वो सब मैंने ले लिया है। केवल खोआ का इंतज़ार था तो वो आया नहीं है, तो पहले सबसे पहले मुझे खोआ भी बनाना पड़ेगा। ज़्यादा देर नहीं लगेगा, मतलब कि खोआ मैं दूध जला के नहीं बनाऊंगी, पाउडर से ही बनाऊंगी। पहले मैं घी डाल लेती हूँ कढ़ाई में, नारियल को मुझे थोड़ी देर के लिए इसमें भूनना है, क्या कि उसका सूखा सूखा करना पूरा कद्दूकस किया हुआ नारियल को। घी मैंने डाल लिया, घी हल्का सा आंच को एकदम से कम करके रखा, मंदा आंच है, कढ़ाई गर्म हो चुका है, कम आंच में इसको मैं नारियल को भून लूँगी अच्छे से, इसका सूखा सूखा कर लूँगी भून के इसको कम आंच में।
नारियल को मैंने भून लिया अच्छे से, पाँच मिनट भुना है तो सूख गया, अच्छा हो गया, मतलब कि ये खाने में लड्डू इसका अच्छा लगेगा भून के बनाने से। अभी मैं खोआ बनाऊंगी, तो खोआ के लिए थोड़ा सा मैंने दूध लिया है, लगभग लगभग आधा गिलास दूध है इसमें, आधा गिलास से ज़्यादा नहीं है। लगेगा तो और डाल दूँगी, मैंने अभी आधा गिलास लिया है, अगर और ज़रूरत होगा तो और डाल दूँगी। और ये है मिल्क पाउडर जो आप सब जानते हैं। मेरे यहाँ तो दुकान में बड़ा वाला पाउच आता है, तो मैं बड़ा वाला पाउच जो आता है वही ले आई, दुकान वाला ही, उसी का बचा हुआ है। लगा कितना मैं अंदाज से डाला है मैंने, मतलब कि कोई नाप नहीं किया इसका कि कितना नाप हुआ है। एक कटोरी लगभग होगा। इसमें दूध थोड़ा सा और लगेगा तो दूध मैंने और डाला है। थोड़ी देर इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे चला लूँगी दूध को, इसको सॉरी दूध इसका जला के खत गाढ़ा कर लूँगी खोआ को। उसके बाद इसमें चीनी डालना है। पाँच मिनट तक लगभग इसको चलाया है मैंने। इसके बाद चीनी अपना मतलब कि जितना मुझे लगेगा उतना मैं अपने अंदाज से बना रही हूँ, नाप के नहीं बनाया। जित लगभग मेरा जितना पाउडर था उससे चीनी हल्का ज़्यादा ही था। नाप तोल करके मैं कोई भी काम बहुत काम कम करती हूँ, ऐसे मैं अपना अंदाज से काम करती हूँ तो मेरा परफेक्ट हो जाता है। हालांकि जब लड्डू बनाने के बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो हम सबने लड्डू खा भी लिए, बहुत अच्छे टेस्टी लड्डू बने थे। मैंने सोचा कुछ और था, हुआ कुछ क्या कि जहाँ लड्डू बना वहीं खाना शुरू हो गया, तो आधा लड्डू तो मेरा खा के ख़त्म भी हो गया होगा। तो मैं वीडियो के लास्ट में आपको दिखा भी दूँगी वीडियो डालने से पहले, क्या कि कितना खा लिया है कितना बचा वो दिखा दूँगी आपको। या चीनी का भी पानी ख़त्म कर लूँगी ऐसे चला चला के।
अभी चीनी पूरा गल गया है तो मैं इसमें नारियल डाल दूँगी। नारियल का जो कद्दूकस किया वही डाल दूँगी। डाल के मिक्स अच्छे से कर लूँगी इसको। आँच को मैंने कम किया हुआ अभी तक भी, चालू है पर कम किया हुआ, अभी बंद कर दूँगी। मिक्स करते करते मैं बंद कर दूँगी, क्या क्या अभी इसको पकाना नहीं है, ये तो पहले से भुना हुआ है, इसीलिए मैंने पहले भुना था। आँच को भी मैंने बंद कर दिया है। कढ़ाई मेरा मोटा है तो थोड़ी देर गर्म भी रहेगा, ये मिक्स करूँगी उतना देर। उसके बाद मैं इसको ठंडा करने के लिए रखूँगी पंद्रह बीस मिनट के लिए, क्या कि इतना गर्म से तो लड्डू बनेगा नहीं, सुसम हो जाएगा लड्डू बनाने लायक, तब मैं इसका बनाऊँगी। केवल मिक्स करके ठंडा करने के लिए रख दूँगी। लड्डू दस पंद्रह मिनट बाद बनाऊँगी। लड्डू बनाऊँगी। नारियल का बूरा भी मैंने ले लिया है, क्या कि ऊपर में लगाने के लिए नारियल का बूरा चाहिए होगा इसमें। अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। यहाँ देखिए अभी ये ठंडा हो चुका है, मतलब कि इसको मैं हाथ लगा सकती हूँ। नारियल का बुरादा भी मैंने ले लिया जो मैंने आपको दिखा दिया है। अभी लड्डू मैं बना लूँगी इसका। ये थोड़ा थोड़ा गर्म है, ज़्यादा गर्म तो नहीं है, हल्का छूने लायक है। जो चम्मच में चिपका है, कढ़ाई में चिपका, उसको उतार लूँगी मैं, एक साथ ही बन जाएगा सबका साथ में। हालांकि जब मैं लड्डू बना रही हूँ तब मेरा खोआ आ चुका है, दिखाऊँगी मैं आपको कि मेरा खोआ आ चुका मेरा काम होने के बाद। पर इसका भी बहुत अच्छा टेस्टी बन गया था लड्डू, बहुत अच्छा बना था। खोआ का कोई ज़रूरत ही नहीं था इसमें, केवल थोड़ा सा पाँच मिनट का टाइम ज़्यादा लग गया बस, नहीं तो इसमें इससे भी कम टाइम लगता बस। लड्डू मेरा बन गया है। इसमें मैं नारियल का बुरादा लगा दूँगी तो देखने में भी अच्छा लगेगा, खाने में भी अच्छा लगेगा। क्या कि ये वो इसका है, नारियल का है ना सूखा का, इसीलिए थोड़ा सा कलर इसका अलग है। अगर नारियल का जो होता है बुरादा उसका होता तो और सफ़ेद सफ़ेद बनता, पर उससे अच्छा इसका टेस्टी बनता है बुरादा से अच्छा। ऐसे करके मैं सब लड्डू बना लूँगी, धीरे धीरे बन जाएगा सब। यह मेरा लड्डू बन के तैयार है, खा भी लिया है पीयूष के पापा ने, बहुत अच्छा टेस्टी लड्डू बनाया। आप सब भी आइए खा लीजिए। अब बहुत जल्दी बन के तैयार होता है, मतलब कि रखा हुआ सामान यूज में हो जाता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी देखने में भी, दोनों में अच्छा लग रहा है। नारियल के लड्डू ये देखिए ज़्यादातर खाए गए हैं, यही बचे हुए हैं, पाँच छः लड्डू है केवल, और सब खा लिए, सबने एक एक खाया तो ख़त्म हो गया, बस बचा इतना ही है केवल। बहुत अच्छा बना था।